तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो ना आपके ढेर सारे पैसे और टाइम को बचाने वाली मैं लेकर आई हूँ। जो Dominoes में आपके फैमिली मेम्बर्स, आपके बच्चे zingyparcel खाते हैं ना, आज मैं उनको झटपट घर में घर की चीज़ों से ही आपको बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए जी फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले hi everyone, welcome back to my channel. तो यहाँ पर ना एक पैन में फ्रेंड्स मैंने ऐसे ही दूध ले लिया है लगभग एक ग्लास, और इसको ना मैं हल्का गर्म करूँगी, हल्के से थोड़ा तेज़ी करेंगे। और ये दूध पहले से मेरा बॉइल्ड है तो मैं यहाँ पर ल्यूक वॉर्म से थोड़ा तेज़ गर्म कर रही हूँ। अब मैंने ले लिया है 125 ml का कप, जो कि होता है हाफ कप। तो वो दूध नाप करके मैं एक बाउल में डाल दूँगी। और अब इसमें फ्रेंड्स zingyparcel को बनाने के लिए हम डालेंगे ईस्ट। आप ड्राई एक्टिव, इंस्टेंट कोई भी ले सकते हो, पर जो प्रोसेस है वो अगर आप मेरी वाली फॉलो करोगे तो आपको रिजल्ट एकदम परफेक्ट मिलेंगे। तो मैंने यहाँ पर टीस्पून से लगभग 2 टीस्पून ईस्ट इस गर्म दूध में डाल दिया है। और अब ईस्ट को एक्टिवेट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून भर करके शुगर। आप शुगर के साथ 1 टीस्पून मैदा भी डाल सकते हैं, पर मेरी ये ईस्ट ऐसे ही एक्टिवेट हो जाती है तो मैं नहीं डाल रही हूँ, बट मैं ज़रूर बताऊँगी, आपको सजेस्ट करूँगी कि आप वो डाल सकते हैं फॉर द बेस्ट रिजल्ट। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके ढक करके मैं साइड में रख दूंगी करीब 10 से 15 मिनट के लिए, या तब तक जब तक कि ईस्ट अच्छे से एक्टिवेट हो जाए और ये मिक्सचर ना थोड़ा सा झागदार हो जाए। तो इसको मैंने मिक्स करके साइड में रख दिया है। और अब हम तैयार करेंगे zingyparcel का डो। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैं लूँगी लगभग 2 कप भर करके मैदा। ये मेरा जो कप है वो 250 ml का है और एक कप में आता है लगभग 120, अ, ग्राम मैदा। तो 2 कप में आ गया लगभग 240 ग्राम मैदा। आप चाहो तो 250 ग्राम भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पर कप से मेज़रमेंट किया है, आप चाहो तो मेजरिंग मशीन भी यूज़ कर सकते हो। अब इसमें फ्रेंड्स क्योंकि zingyparcel थोड़ा सॉल्टी होता है तो मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया है 1 टीस्पून सॉल्ट। आप इसकी क्वांटिटी को थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हो। अब मैं फ्रेंड्स क्योंकि zingyparcel बना रही हूँ तो थोड़े से ऑरिगेनो डाल रही हूँ, आपके पास हो तो डाल दो, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। और अगर चिली फ्लेक्स भी डाल दोगे तो उससे भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा, तो मैं वो भी डाल रही हूँ। और चिली फ्लेक्स ना हो तो सिंपल जो चिली पाउडर होता है आप वो भी लगभग वन बाई फोर टी स्पून इसमें ऐड कर सकते हो। तो सारी चीज़ें हमने डाल दी है। अब सारे मिक्सचर को ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें नमक, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स बढ़िया से इसमें हो जाए मिक्स। और तब तक फ्रेंड्स हमारा जो ईस्ट का मिक्सचर था ना उसको रखे 10 मिनट हो गया और देख सकते हो आप ऊपर झाग झाग हो रही है, मतलब कि जो ईस्ट है वो एक्टिवेट हो चुकी है। अगर फ्रेंड्स आपकी ईस्ट ऐसे रिजल्ट ना दें तो फिर प्रोसेस को आगे बढ़ाने का कोई फ़ायदा नहीं होता है, आप अपना इंग्रेडिएंट्स और मटीरियल ही वेस्ट करोगे। लेकिन अगर झाग आ जाए तो आप अपनी रेसिपी को आगे बढ़ा सकते हो। तो उसके लिए बेस्ट ईस्ट ले लीजिएगा। मैंने ये जो ईस्ट लिया है वो प्रतिमा जी की शॉप से लिया है, आप मोहन इम्पेक्स की भी ले सकते हो और सबके जो लिंक्स और नंबर है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ऐड कर दिए हैं। अब ये जो मिक्सचर है ना फ्रेंड्स, इसको हम अपने मैदे वाले मिक्सचर में पूरा का पूरा ऐसे ही डाल देंगे और ज़रूरत के हिसाब से इसमें थोड़ा सा गर्म दूध डाल करके और भी डालेंगे ताकि एक सॉफ्ट सा आटा जो डो होता है वो हमारा रेडी हो जाएगा। तो आटा आपको कैसा लगाना है, जैसे रोटी का आटा होता है ना एकदम नरम, वैसे ही आपको लगाना है। लेकिन यीस्ट डालने से नहीं, थोड़ा स्टिकी होगा, तो उसको काबू में करने के लिए हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा ऑयल लेकर के इसका आटा तैयार करेंगे। तो बस धीरे धीरे इसको गूंथते जाइए। और फ्रेंड्स जितनी भी ज़रूरत हो ना इसमें दूध वगैरह की, वो हल्का गर्म डालोगे ना तो आपको रिजल्ट और भी अच्छे मिलेंगे और फास्ट मिलेंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा ऑयल लिया है क्योंकि ये बहुत स्टिकी होता है इसकी वजह से, तो वो ले ले करके आप इसे गूंद लें। और ऑयल यहाँ पर क्वांटिटी आप लगभग एक से दो टेबल स्पून तक यूज़ कर सकते हो। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं डाल रही हूँ और इसका आटा देखिए मैंने रेडी कर लिया है। लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं होती है फ्रेंड्स, इस आटे को ना हमें स्ट्रेच एंड मिक्स इस तरीके से बढ़िया से कम से कम 10 से 12 मिनट तक के लिए गूंदना है, जब तक कि ये एकदम नरम और सॉफ्ट ना हो जाए। और चेक करने के लिए आप इसमें एक फिंगर को प्रेस करके देखना, अगर वो बाउंस बैक हो जाए तो समझ लीजिएगा कि आपका आटा एकदम परफेक्टली रेडी है। तो यहाँ पर मेरा बाउंस बैक हो गया है। तो मैं उसी सेम बर्तन में जिसमें हमने मिक्सचर लिया था उसके अंदर इस आटे को रख करके थोड़ा ऑयल से ग्रीस करके ढक करके किसी गर्म जगह पर रख दूंगी करीब आधे से एक घंटे के लिए। गर्मियों में तो फ्रेंड्स ये आधे घंटे में ही हो जाएगा, पर सर्दियों में थोड़ा टाइम लग सकता है। आप चाहो तो प्री हीटेड ओटीजी या एयर फ्रायर में रख करके गर्म करके इस बर्तन को अंदर डाल के ना उसे ऑफ करके छोड़ सकते हो, उससे भी बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो मैंने तो फ्रेंड्स इसे एयर फ्रायर में रखा था, प्री हीट कर लिया पहले उसको, फिर उसे ऑफ करके उसके अंदर इसे रख दिया और ये थर्टी मिनट्स में इतना बढ़िया से राइस हो गया। तो ये ट्रिक आप भी काम करना, आप चाहो तो गैस पर भी प्री हीट करके तवे को गर्म करके बंद कर दो और उसके ऊपर इसे छोड़ दो, तब भी आराम से राइस जो है फर्मेंट हो जाएगा। आप देख सकते हो पूरा बाउल मेरा भर चुका है। इसका मतलब हमारा जो, जो भी प्रोडक्ट हम इससे बनाएंगे वो बहुत ही परफेक्ट बनने वाला है। तो बस फ्रेंड्स अब इसको पंच कर दें, इसकी एयर को रिलीज़ कर दें और फिर से इसे थोड़ा सा हम गूंद लेंगे और फिर इससे बनाएंगे zingyparcel. तो डो तो तैयार हो गया फ्रेंड्स। मैंने यहाँ पर कुछ वेजिटेबल्स ले लिए हैं, जैसे शिमला मिर्च, टमाटो, प्याज ले लिया है, थोड़े कॉर्न ले लिया है, पनीर ले लिया है, ऑलिव्स ले लिया है। आपके पास जो भी सीजनल वेजिटेबल्स हो उनको आप छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लो। और फिर हम zingyparcel की बनाएंगे स्टफिंग। तो एक पैन में मैंने फ्रेंड्स एक टेबलस्पून बटर और एक टेबलस्पून डाला है ऑयल। अब इसमें मैंने थोड़ा सा जिंजर गार्लिक क्रश किया हुआ और एक प्याज डाल दिया है बारीक कटा हुआ। और हमें इसको कोई ब्राउन वगैरह नहीं करना, हल्का सा सौटे करना है लाइट पिंक कलर का। और जैसे ही प्याज थोड़ी सी रोस्ट हो जाए, मैंने इसमें डाल दी है शिमला मिर्च, उसको भी ऐसे ही सौटे कर लेंगे। उसके बाद जितनी भी वेजिटेबल्स हैं उनको एक एक करके हम सारी इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको स्टर फ्राई करेंगे। हमें इन्हें पकाना नहीं है, कुक नहीं करना है, थोड़ी सी ब्लांच यानी कि इन्हें सॉफ्ट कर देना है ताकि zingyparcel के अंदर ये हमें खाने में थोड़ी सी क्रंची और जूसी लगे। तो सारी चीज़ों को अच्छे से डाल के मैंने अच्छे से किया मिक्स। सीजनिंग कर देंगे थोड़ी सी, थोड़ा डालिए सॉल्ट, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स। आपके पास कोई हर्ब्स हो, मिक्स्ड हर्ब्स हो तो आप वो डाल दीजिएगा।
थोड़ा ब्लैक पेपर डाल दीजिएगा, उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने सारी चीज़ें अच्छे से डाल के सॉटे कर लिया। लास्ट में डाल लिया, डाल दिया मैंने पनीर और ऑलिव्स, लेकिन ये कोई फिक्स नहीं है, आपके पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हो आप वो ऐड कर सकते हैं। और बस इस तरीके से हाई फ्लेम पर मैंने इसे स्टर फ्राई किया। इसका जितना भी मॉइस्चर था वो मैंने हटा दिया। मेरे पास फ्रेंड्स पास्ता सॉस था तो वो भी मैंने एक से दो टेबल स्पून इसमें डाल दिया। थोड़ा टोमेटो सॉस डाल दीजिएगा, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसके साथ ही फ्रेंड्स थोड़ी सी ना मैंने मोज़रेला जो चीज़ होती है ना वो भी इसके अंदर डाल दी है, ताकि zingy parcel के अंदर जब हम इसे खाएं तो खाने में इसका एक चीज़ी टेक्सचर हमें मिले। बट ये ऑप्शनल है, अगर आप बिना चीज़ के भी बनाना चाहें तो बना सकते हैं। तो थोड़ा सा चीज़ डाल दिया, साथ में डाल दिया मैंने थोड़े मिक्स्ड हर्ब सीजनिंग, और इस तरीके से हमारे zingy parcel की ये जो स्टफिंग है वो रेडी हो गई। बस ध्यान रखिएगा इसमें मॉइस्चर ना हो, मॉइस्चर रहने तक आपको इसे स्टर फ्राई करना है, ये ड्राई हो जाए तो बस समझ जाना कि आपकी zingy parcel की जो स्टफिंग है वो रेडी हो गई। तो मेरे केस में अच्छे से ये स्टर फ्राई हो गया है, बिल्कुल भी अब इसमें मॉइस्चर मुझे नहीं दिख रहा है। तो बस अब मैं इसको ऑफ करके कर लूँगी ठंडा और अब तैयार करेंगे इनको फिल करके हम अपने Domino style cheesy zingy parcel. तो जो आटा हमने तैयार किया था ना फ्रेंड्स, उसकी मैंने छोटी सी एक बॉल कट करके एक छोटी सी पूड़ी बना ली है। उसके किनारे पर मैंने मैदे और पानी का ना एक घोल लगा करके तीन फोल्ड इस तरीके से किए हैं कि जो गोल रोटी है वो थोड़ी सी तिकोनी यानी कि ट्रायंगल हो जाएगी। zingy parcel में भी ऐसे ही फोल्ड होता है फ्रेंड्स। और इसको चिपकाना ज़रूर पानी और मैदे की स्लरी से। अब बीच में जो हमने स्टफिंग बनाई है ना वो फिल कर देंगे और इसके जो ये तीनों एंड्स हैं उनको ला करके हम बीच में ज्वाइंट करेंगे। कैसे, ये देखिए, एक को उठाएंगे, स्टफिंग पर रखेंगे, फिर दूसरे को इसके ठीक ऊपर स्टिक कर देंगे, लेकिन स्लरी बिल्कुल लगाइएगा फ्रेंड्स। और मैंने ना क्या किया है, उसके ऊपर थोड़ी सी और चीज़ डाल दी है ताकि अंदर से भी वो चीज़ ना निकलती हुई, मेल्ट होती हुई दिखे। और बस अब ये तीनों फोल्ड्स को हम एक के ऊपर एक स्टिक कर देंगे पानी और मैदे के घोल से। अच्छे से फिक्स कीजिएगा फ्रेंड्स, कहीं बेकिंग के दौरान ये खुल जाएगा तो गड़बड़ होगी, तो बढ़िया से इनको कर लीजिएगा फिक्स। ऊपर से मैंने फिर से यहाँ पर थोड़ा ऑरिगेनो डाल दिया है, जैसे मार्केट के Dominoes जो zingy parcel होते हैं उनमें होता है। थोड़े चिली फ्लेक्स भी डाल दिए हैं और इस तरीके से हमें अपने zingy parcel की करनी है फोल्डिंग। तो इसी तरीके से जितना भी आटा है आपको जितने बनाने हो धीरे धीरे करके हम सारे ही zingy parcel बना लेंगे। तो मैं इन्हें अपनी बेकिंग ट्रे पर रखती जा रही हूँ और ढेर सारे ऐसे ही बनाऊंगी। पहले वाला थोड़ा छोटा बन गया तो मैंने अब वाली जो पूड़ी है ना वो थोड़ी बड़ी बनाई। किनारों पर फिर से वही मिक्सचर लगाया, तीन फोल्ड किए, फिर से इसके अंदर स्टफिंग की, चीज़ लगाई और तीनों फोल्ड को फिर से उसी तरीके से मैंने फोल्ड करके चिपका दिए और हमारा दूसरा zingy parcel भी रेडी हो गया है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप अपने बच्चों को जब चाहे बनाकर दे सकते हो। बच्चों की बर्थडे पार्टी में ये अपने मेन्यू में डाल सकते हो। घर में गेस्ट आ रहे हैं तो उनके लिए पहले से ही बनाकर रख सकते हो और सर्विंग के टाइम केवल बेक कर सकते हो या बेक भी पहले कर लो तो गर्म करके दे सकते हो।
तो अब ज़माना आ गया है फ्रेंड्स चेंज का, जो मार्केट में जब चीज़ें आराम से हम घर में मिलती हैं तो हमें ज़रूरत नहीं है मार्केट में जाकर अनहाइजीनिक खाने का, क्योंकि बोलते हैं देखो घर का तो मैदा भी बनाओगे ना रोटी में तो भी टेस्टी और हेल्दी है, लेकिन बाहर का गेहूँ का आटा भी रोटी के फॉर्म में खाओगे तो वो भी अनहेल्दी है। मैं रेपुटेड अच्छे होटल्स की बात नहीं कर रही फ्रेंड्स, बट जनरली यही देखा गया है साफ़ सफाई नहीं रहती और बहुत से लोगों को बीमारियाँ होती हैं, फूड पॉइजनिंग होती है। तो घर में ये सारी चीज़ें जब बन सकती हैं तो बच्चों को अपने घर में हॉलीडेज़ के दिन ये बना कर दीजिए, उनको भी पता लगेगा कि भाई हमारी मम्मा भी हमें इतना सब बना कर देती है। और मैं तो लाइव क्लासेस में ना इतना सब कुछ बनाना आपको सिखाती हूँ, वो सब बच्चे खाते हैं तो खूब खुश होते हैं। तो धीरे धीरे करके फ्रेंड्स मैंने वो बना लिए, बीच बीच में मैंने कुछ और डिज़ाइनिंग भी इसमें की है, कुछ ब्रेड बना ली, कुछ ऐसे ही बना ली, बट आप अपनी चॉइस के हिसाब से कोई भी शेप दे सकते हो। चाहो तो इसे कचौड़ी के फॉर्म में बना लो फ्रेंड्स, वो भी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी लगता है। तो सारे zingyparcel बनाने के बाद फ्रेंड्स ये बिल्कुल टेस्ट और टेक्सचर में मार्केट जैसे बने, उसके लिए आपको इसके ऊपर ना दूध का एक मिल्क वॉश देना होगा। तो ब्रश की मदद से कैसा भी दूध हो, ठंडा हो, गर्म हो, बॉइल्ड हो, कच्चा हो, आपको ब्रश से इसके ऊपर लगा देना है हल्का हल्का दूध। अगर आप एग्स वगैरह खाते हो तो आप एग वॉश भी कर सकते हो। अब फ्रेंड्स प्री हीटेड ओटीजी के अंदर मैं इसकी मिडिल वाली रैक में इस ट्रे को सेट कर रही हूँ। टेम्परेचर यहाँ जाएगा 170 डिग्री। दोनों रॉड्स को ऑन कर देंगे ऊपर और नीचे की, और करीब 15 से 20 मिनट के लिए इसको बेक करेंगे। और अगर आपको 20 मिनट के बाद लगता है कलर नहीं आया तो टॉप रॉड ऑन करके चाहो तो 5 मिनट दे दीजिएगा। मेरा ये 20 मिनट में रेडी हो गया है और बहुत ही टेस्टी लग रहा है फ्रेंड्स। आप देख सकते हो उस दिन मैंने एक केक भी बनाया था तो वो भी रखा है, जिसकी वीडियो ऑलरेडी मैं शेयर कर चुकी हूँ। तो तैयार है फ्रेंड्स एकदम मार्केट स्टाइल चीज़ी zingyparcel। तो बनाइए, खाइए, खिलाइए, एंजॉय कीजिए। ये बहुत ही टेस्टी और यमी लगता है। मैंने साथ में ना ये एक बनी ब्रेड भी बनाई थी जिसके हाथों में मैंने ब्रेड भी दी है। और ये सब आप मेरे लाइव क्लासेस में डेली दोपहर एक चालीस को सीखते ही हो। तो लास्ट में फ्रेंड्स मैंने इसके ऊपर बटर लगा दिया है मेल्टेड, ताकि ये बढ़िया से शाइन करें। और आप इन्हें गर्मा गर्म ऐसे ही खाओ, सॉस से खाओ, जैसे भी चाहो इंजॉय करो। तो कैसी लगी फ्रेंड्स रेसिपी मुझे ज़रूर से ज़रूर कमेंट करके बताना, इसी से हमें मोटिवेशन मिलती है। पसंद आ गई है तो भाई लाइक शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, keep trying, keep baking and keep enjoying.